हेलो फ्रेंड्स, मैं Kiran UP competition roof में आपका बहुत बहुत स्वागत करती हूँ। दोस्तों, हम अपनी Static G.K. की सीरीज़ को आगे बढ़ाते हुए चलिए शुरू करते हैं आज का पहला क्वेश्चन। आज का पहला क्वेश्चन है, जबड़े की हड्डी को क्या कहते हैं? जबड़े की हड्डी को मैंडिबल कहते हैं। क्या कहते हैं? मैंडिबल। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, याद रखिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, मिश्रित ग्रंथि किसे कहते हैं? इसका सही आंसर होगा मिश्रित ग्रंथि अग्नाशय ग्रंथि को कहते हैं। दोस्तों, जो अग्नाशय ग्रंथि है, इससे ही क्या होता है? इंसुलिन नामक हार्मोन निकलता है, जो क्या होता है? मधुमेह होता है, मधुमेह को कंट्रोल करता है, ठीक है, यानी कि डायबिटीज़ को। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन, जैविक घड़ी किस ग्रंथि को कहते हैं? दोस्तों, जैविक घड़ी है ये पीनियल ग्रंथि को कहते हैं, और जबकि पीयूष ग्रंथि को क्या कहते हैं? जो पीयूष जो पीयूष ग्रंथि होती है उसको मास्टर मास्टर ग्रंथि भी कहते हैं। क्यों कहते हैं? क्योंकि इसमें वृद्धि हार्मोन निकलता है, और दूसरी बात क्या है, ये अन्य सभी ग्रंथियों को कंट्रोल करता है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन, वोट डालने की उम्र 21 से 18 वर्ष किस संविधान संशोधन के द्वारा की गई? जो वोट डालने की जो उम्र है वो 21 से 18 वर्ष किस संविधान संशोधन के द्वारा की गई? इकसठवें संविधान संशोधन 1989 में की गई। नेक्स्ट क्वेश्चन, जीएसटी कब लागू हुआ? दोस्तों, जो जीएसटी है ये 1 जुलाई 2017 से लागू हुआ, जो कि अप्रत्यक्ष कर है। नेक्स्ट क्वेश्चन, पानीपत का प्रथम युद्ध कब हुआ? पानीपत का प्रथम युद्ध दोस्तों 1526 में ईस्वी में हुआ, जो कि बाबर और इब्राहिम लोदी के बीच हुआ। ओके, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन, केंद्रीय शुष्क अनुसंधान संस्थान कहाँ है? जो केंद्रीय शुष्क अनुसंधान संस्थान है वो जोधपुर में है। नेक्स्ट क्वेश्चन, जलियांवाला बाग हत्याकांड कब हुआ? दोस्तों, जो जलियांवाला बाग हत्याकांड है ये 13 अप्रैल 1919 में हुआ है। और यहाँ पे ध्यान दीजिए, जो 19 मार्च 1919 है इसमें रॉलेट एक्ट आया है, इसको भी ध्यान रखिएगा। और 13 अप्रैल 1919 1919 में जलियांवाला बाग हत्याकांड हुआ है। ओके, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन, भारतीय पुरातात्विक सर्वेक्षण की स्थापना कब हुई? भारतीय पुरातात्विक सर्वेक्षण की स्थापना कब हुई? दोस्तों, भारतीय पुरातात्विक सर्वेक्षण है, इसकी स्थापना 1861 में हुई है और किसने की? कनिंघम ने की। इसके संस्थापक माने जाते हैं कनिंघम, याद रखिएगा। अंतरिक्ष विज्ञान के जनक कौन हैं? दोस्तों, अंतरिक्ष विज्ञान के जनक हैं विक्रम साराभाई हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन, मलखम्ब क्या है? ये मध्य प्रदेश का राजकीय खेल है मलखम्ब। साइलेंट वैली कहाँ स्थित है?
नेक्स्ट क्वेश्चन, जो साइलेंट वैली है वो केरल में स्थित है, और जबकि जो सिलिकॉन वैली है वो सिलिकॉन वैली किसे कहते हैं? बेंगलोर जो है कर्नाटका में, उसे सिलिकॉन वैली कहा जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन, सबसे बड़ी मीठे पानी की झील कौन सी है? विश्व में पूछी गई है, विश्व में सबसे बड़ी मीठे पानी की झील कौन सी है? दोस्तों सुपीरियर लेक विश्व में मीठे पानी की सबसे बड़ी झील है, जबकि कैस्पियन लेक खारे पानी की सबसे बड़ी झील है। नेक्स्ट क्वेश्चन, रक्त क्या है? दोस्तों रक्त तरल संयोजी ऊतक है, इसका पीएच मान कितना होता है? सेवन पॉइंट फोर होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन प्रथम बौद्ध संगति कहाँ हुई? प्रथम बौद्ध संगति राजगृह में हुई है और किसके काल में हुई है? अजातशत्रु के काल में हुई है। दूसरी बौद्ध संगति कहाँ हुई? वैशाली में हुई है, याद रखिएगा। और तीसरी पाटलिपुत्र में हुई है और चौथी कुंडलवन जम्मू कश्मीर, कुंडलवन जो कि कश्मीर में है वहाँ हुई है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन, आईएमएफ की मुद्रा क्या है? दोस्तों यहाँ इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, आईएमएफ की मुद्रा क्या है? एसडीआर है आईएमएफ की मुद्रा, याद रखिएगा। आईएमएफ और वर्ल्ड बैंक की जो स्थापना होती है 1944 में होती है और इसका मुख्यालय कहाँ है? वाशिंगटन डीसी में है। और एसडीआर आईएमएफ की मुद्रा है, यानी कि स्पेशल ड्राइंग राइट। ओके, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन, आसियान की स्थापना कब हुई? आसियान की स्थापना दोस्तों 1967 में होती है और इसमें 10 देश मेंबर हैं इसके, याद रखिएगा। सदस्य देश कितने हैं? 10 हैं। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन, एचडीआई मानव विकास सूचकांक का आधार क्या है? देखिए दोस्तों जो एचडीआई है, एचडीआई रिपोर्ट है जो, इसका जो आधार है वो जीवन प्रत्याशा, जीवन प्रत्याशा, साक्षरता और प्रति व्यक्ति आय, इन तीनों को ही ध्यान में रखते हुए क्या करते हैं, मानव विकास सूचकांक तैयार किया जाता है। आप जानते हैं कि जीवन प्रत्याशा अगर सही होगी, इसका मतलब उनका खान पान रहन सहन ये सब भी सही होगा, साक्षरता सही होगी तो भी उनका विकास हो रहा होगा, और प्रति व्यक्ति आय सही होगी, ये भी विकास से रिलेटेड है। तो इन तीनों को शामिल किया गया है, जीवन प्रत्याशा, साक्षरता, प्रति व्यक्ति आय में। चलिए next question, ease of doing business report कौन जारी करता है? दोस्तों ये बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। जो ease of doing business report है ये वर्ल्ड बैंक जारी करता है। नेक्स्ट क्वेश्चन, कादम्बरी किसकी पुस्तक है? कादम्बरी बाणभट्ट की पुस्तक है। किसकी है? बाणभट्ट की। इंपॉर्टेंट पुस्तक है, याद रखिए। अठारह सौ उनतीस में सती प्रथा किसके कार्यकाल में समाप्त हुई? देखिए दोस्तों जो अठारह सौ उनतीस में जो सती प्रथा है विलियम बेंटिंक कार्यकाल में समाप्त होती है और इसमें कौन योगदान देता है? राजा राम मोहन राय का बहुत बड़ा योगदान रहता है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन, विधि आयोग की स्थापना किसके काल में हुई? विधि आयोग की स्थापना भी किसके काल में हुई है? विलियम बेंटिंक के काल में हुई है, ठीक है, मैकाले की अध्यक्षता में।
चलिए, आपको हमारी वीडियो कैसी लगी दोस्तों कमेंट बॉक्स में कमेंट करके ज़रूर बताइए और हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, वीडियो को लाइक कीजिए। चलिए इसी के साथ आज का वीडियो यहीं समाप्त करते हैं। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार।